ये teachmint पे ऑनलाइन क्लासेस लेते हैं। लखनऊ के बेस्ट रिजल्ट्स लाने वाले गुप्ता सर अब आगरा, कानपुर, बनारस, बरेली सब शहरों के स्टूडेंट्स के चहेते हो गए हैं। चौबे सर को ऑनलाइन के झमेले समझ नहीं आ रहे थे। फिर teachmint पे इन्होंने test grading, notes, attendance, fees सब ऑटोमेट कर दिया। अब ये सिर्फ पढ़ाते हैं, बाकी सब teachmint कर लेता है। और ये मैं हूं, अभी अभी शुरू किया है, पर teachmint के साथ बड़े सपने देखना भी आसान सा लगता है। चाहे जैसी भी जरूरत हो, teachmint पे टीचिंग आसान है। आज ही डाउनलोड करें teachmint, इंडिया का नंबर वन टीचिंग ऐप।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के आपके अपने YouTube channel Prakash edutech में। गाइस यूपी स्कॉलरशिप 2020-21 आज के अगर मैं बात करूँ जो इंपॉर्टेंट अपडेट है वो क्या है, तो गाइस छात्रवृत्ति आने को लेकर असमंजस का दौर अभी भी बरकरार है और छात्रों में काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूज़न है और इस चीज़ को लेकर आक्रोश भी है। जी हाँ गाइस, छात्र काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हैं scholarship आने ना आने को लेकर। कई सारे छात्र उम्मीद ही खो चुके हैं। तो क्या आप छात्रों को इंतज़ार करना चाहिए? क्या असमंजस का दौर क्लियर हो जाएगा या फिर अब चांसेस कम हैं? देखिए, हाल में ही आज शाम को जस्ट अभी अपडेट जानकारी निकल कर सामने आई है, उस चीज़ को मैं आपको बताने वाला हूँ। जी हाँ गाइज़, इसे आप एक मेरा फ्रेंड था उसने बात किया था, एक उसके रिलेटिव हैं ddu अधिकारी, मतलब रिलेशन में आते हैं, तो उन्होंने क्या कहा है कि भाई एनबीए के बाद अब ब्लॉक वालों के लिए क्या गुड न्यूज़ है और किस कैटेगरी के छात्रों का मैं वीडियो के अंदर डिटेल डिस्कशन करने वाला हूँ, सारी चीज़ों को कवर करेंगे। लेकिन उससे पहले प्लीज़ यार आप सभी से थोड़ी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सोच समझ क्यों रहे हो यार, चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दो। इससे क्या होगा, नेक्स्ट टाइम मैं कोई भी यूपी स्कॉलरशिप का वीडियो अपलोड करूँगा आपको बेहद आसानी से पता चल जाएगा। तो चलिएगा इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बाकी यार डिस्क्रिप्शन मैंने लिंक दे दिया है Instagram आईडी का, सभी लोग फटाफट से Instagram पर फॉलो करके जो भी सवाल चाहो पूछ सकते हो। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि छात्रवृत्ति आने को लेकर असमंजस का दौर बरकरार। जी हाँ गाइज, अभी भी scholarship आ नहीं रही, एक्चुअली प्रॉब्लम ये है, लेकिन ऐसा मतलब पता चल रहा है, सूत्रों से पता चल रहा है, जानकारी सामने निकल कर आई है कि भाई जून के पहले सप्ताह तक इंतज़ार कर लेना है, मात्र जून के पहले सप्ताह तक। वैसे भी अब चांसेस जो हैं वो सिक्सटी परसेंट कम है मेरे हिसाब से, और यही रियलिटी भी है यार, फोर्टी परसेंट चांसेस हैं, और जो बहुत कुछ करीब साठ पैंसठ परसेंट चांसेस हैं वो सिर्फ जनरल कैटेगरी के छात्रों के हैं, बाकी किसी कैटेगरी के छात्रों के नहीं है गाइस। जो है रियल है, मैं आपको क्लियर बता दे रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है कि बहकाने या फिर बहलाने का काम कर रहा हूँ। देखिए, और छात्रों के लिए और कैटेगरी के छात्रों के लिए चालीस परसेंट चांस है scholarship आने का, जनरल कैटेगरी के छात्रों के लिए साठ परसेंट चांस है scholarship आने का। बहुत ही सॉलिड आंकड़ा मैं आपको बता रहा हूँ, जान लीजिए। और एनबीए वालों का रियायत बरता गया है दो हज़ार चौबीस।
पच्चीस तक एन बी ए और एन डबल ए सी वालों को भाई scholarship दी जाएगी, उनको किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं होगा। साथ ही अब किस कैटेगरी के लिए गुड न्यूज़ है, चलिए उस चीज़ को भी देख लेते हैं। तो गाइज़ यहाँ से देख सकते हैं कि बैजयंती यादव का कहना है कि बी एल एल बी वालों की scholarship आएगी या नहीं, बहुत ही कम चांस है बी एल एल बी वालों के लिए। मान के चलिए फिफ्टी फिफ्टी का आंकड़ा है, जून के पहले सप्ताह तक वेट कर लेना है। यहाँ पे देखिए ऋषभ शर्मा, तीन चार रिक्वेस्ट आए हैं कि सर इस टॉपिक पे वीडियो बना दीजिए, इंपॉर्टेंट है, तो उस चीज़ को लेकर ये वीडियो है भाई, ऐसा नहीं है कि बेफिजूल ही बना दे रहा हूँ, और जो जानकारी मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया वो तो कीमती है ही। तो गाइज़ यहाँ पे देखिए किस टॉपिक पे रिक्वेस्ट आया है, sir next video block due to marks not matched with institute field. तो भाई ब्लॉक वालों का टोटल थर्टी थ्री वाले हों, फिफ्टी फाइव परसेंट वाले हों, मार्क डज not match, ऐसे छात्रों को घबराने की ज़रूरत नहीं है। जो मैंने अभी आपको रेशियो बताया उसी रेशियो से scholarship आने का चांस है। बाकी किसी भी प्रकार का टेंशन न लीजिए, ddu से वेरीफाई है तो सब सही है, scholarship आना होगा तो आ जाएगा, अदरवाइज़ नहीं आएगा भाई। गवर्नमेंट या फिर ddu वाले कोई अलग नौटंकी न खेल दे, अब वो बात अलग होगी। तो यहाँ पे मैंने कहा भी था कोके भाई नेक्स्ट वीडियो में कवर करूँगा। तो यहाँ पे देखिए 2022 तक इंतज़ार करो भाई। जी हाँ, अगर गवर्नमेंट ने चाहा ddu वालों ने तो 2022 आराम से आप इंतज़ार कर सकते हैं। अब यहाँ से देख लेते हैं कि आईटीआई वालों को भी मिलेगा। बिल्कुल भाई आईटीआई वालों को भी इस चीज़ का लाभ मिलेगा, लेकिन जो पिछले स-, मतलब सत्र के हैं उन छात्रों को इस बार लाभ नहीं मिलेगा। तो ऐसे छात्र प्लीज़ यार इंतज़ार ना करें। Sir block due to marks below thirty three percent वालों के लिए अपडेट दीजिए, और आप इग्नोर कर देते हैं हर बार और हम लोग के बारे में कुछ नहीं बताते, हम लोग का क्या होगा। तो मेरे भाई मैंने अभी आपको बताया कि ब्लॉक किसी भी प्रकार का हो, थर्टी थ्री परसेंट वाला हो या फिर फिफ्टी फाइव परसेंट वाला या फिर मार्क्स डजन मैच, किसी भी प्रकार का ब्लॉक हो, यहाँ पे आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, इंतज़ार करना है जून के पहले सप्ताह तक और कुछ नहीं। scholarship देखिए, उनसे भी मैंने कहा था भाई देखो नेक्स्ट वीडियो में कवर करूँगा। यहाँ पे देख लेते हैं सर कॉलेज एनबीए ग्रेडिंग है लेकिन स्टेटस मिरर शो हो रहा है, एनबीए ग्रेडिंग का क्या किया जाए, बहुत परेशान हूँ मेरे भाई। एनबीए ग्रेडिंग और एन ए डबल सी को लेकर मैंने वीडियो डाला है, अभी तक नहीं देखे हो तो आई बटन में लिंक दे दिया हूँ, वहाँ पे क्लिक करके देख सकते हो गाइज। और एक चीज़ आपको मैं क्लियर कर दूँ कि एनबीए और एन डबल ए सी वाले छात्रों को परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, इनका काफ़ी सही कुछ है जो कुछ भी है। अब बात कर लेते हैं अंकित पाल का, अंकित पाठक जो भी हैं, इनका कहना है कि सर बीएड फर्स्ट ईयर की scholarship आएगी क्या? बिल्कुल आएगी भाई, थोड़ा सा वेट कर लो। निशा विंद का कहना है कि सर ओबीसी वालों का खूब कब आएगा, आप मेरे कमेंट का रिप्लाई नहीं करते हो। देखिए इनका कहना था कि आप मेरे कमेंट का रिप्लाई नहीं करते हो, तो इनके कमेंट को मैंने वीडियो में ही इंक्लूड कर लिया। देखो भाई जो कुछ है जनरल वालों की बात करते हैं हमेशा, तो देखिए हाँ जो अपडेट रहता है निशा जी उसी बारे में बात किया जाता है। जनरल कैटेगरी के छात्रों का अपडेट था तो ओबीसी और एससी कैटेगरी के छात्रों की जानकारी जब नहीं थी तो किस पर बात किया जाए। ओबीसी छात्रों को सिर्फ इंतजार करने के लिए कहा गया है, चांसेस बेहद कम है, फोर्टी परसेंट चांसेस। यहाँ पे देखिए प्राण्या जायसवाल का कहना है सर मेरा बीएड फाइनल ईयर का है और अभी तक आया नहीं, कॉलेज में सबका आ गया है। तो देखिए प्राण्या जायसवाल जी आपका चांसेस जो है वो कम है, कॉलेज में अगर सभी लोग पा चुके हैं आप नहीं पाई हैं तो कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ी हुई है, बेहद कम चांसेस हैं। ऊपर से आप छत्तीस हज़ार पा भी चुकी हैं तो ऐसे में इंतज़ार अब ना ही करें तो अच्छा है। Sir B L L B का क्या, वही अभी मैंने आपको बताया ना कि बी एल एल बी का क्या प्रॉब्लम है, ओ बी सी वालों का। सर मेरा ब्लॉग, सर यहाँ पे देखिए एक परवेज़ चौधरी का मैंने कमेंट पिक किया, इनका कहना था कि भाई माइनॉरिटी के ऊपर वीडियो बना दो और पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट। तो भाई पीजी कैटेगरी के ये छात्र हैं और माइनॉरिटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, तो भाई जितने भी माइनॉरिटी मेरे ऑडियंस हैं प्लीज़ यार आप सभी ध्यान से लिसन करो। माइनॉरिटी वालों की scholarship भी सुरक्षित है, लेकिन गवर्नमेंट ने और माइनॉरिटी ने अब जो भी मतलब scholarship कमेटी है माइनॉरिटी को डील करती है, उन्होंने अभी कोई जानकारी नहीं दे रहे हैं। मतलब वो सीधा कह रहे हैं कि भाई भेज दिया गया है, वेट कर लो थोड़ा सा लॉकडाउन ख़त्म होने का, ये मामला बता रहे हैं। अभी माइनॉरिटी के लिए कोई खास जानकारी मेरे पास नहीं है और भाई मैं भी इंसान ही हूँ, हर एक प्रकार की जानकारी तो नहीं रहती, जो जानकारी होती है वही सिर्फ आपको बताता हूँ। सर जिसका 55% से कम है उसकी scholarship आएगी? बिल्कुल नहीं आएगी, कोई चांस नहीं है। विजय प्रताप राज, ओबीसी में डीएलएड पर नेक्स्ट वीडियो बनाइए भाई। बिल्कुल यार देखो डीएलएड वालों का चांस बेहद कम है, उनका 30% मान के चलिए चांस है आने का। बाकी यार प्लीज़ आप लोग को बुरा लग सकता है मैं जो आंकड़े बता रहा हूँ, और ऐसा नहीं है कि अपने मन से जो मन में आया बता दिया, नहीं बिल्कुल भी नहीं। आ, मेरा इतने दिन से वर्किंग एक्सपीरियंस है इस फील्ड में, साथ ही इतनी पहचान कॉन्टैक्ट और साथ ही जो लगातार इस फील्ड में मैं एक्टिव रहता हूँ, तो काफ़ी ज़्यादा मतलब सबसे हट के और आकवर्ड अच्छी खासी जानकारी हो जाती है। आप लोगों को मतलब बखूबी पता होगा इन चीज़ों को यार। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने आपको हर एक चीज़ दिखा दिया। तो गाइज़ इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर आपके लिए एक भी परसेंट काम की हो तो प्लीज़ आप वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दो। डिस्क्रिप्शन मैंने Instagram का आईडी दिया है, वहाँ पे जाओ क्लिक करो, मुझे फॉलो करो, जो भी सवाल जवाब करना है वहाँ से भी मैं आपके सारे सवालों के जवाब दे रहा हूँ। बहरहाल यूट्यूब पे कमेंट्स के भी रेगुलर इस वक्त जवाब दे रहा हूँ। तो गाइस जय हिंद, वंदे मातरम, टेक।